हेलो एवरीवन, आज से हम लोग यूथ कंपटीशन टाइम्स का जो रेलवे का प्रीवियस ईयर का साइंस का Question Bank है उसका सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं। इस बुक में साइंस के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन 2014 से लेकर 2020 तक रेलवे के जितने भी एग्जाम हुए हैं सारे का Question Bank इस, इसमें दिया हुआ है। इसमें रेलवे के 2014 से लेकर 2020 तक जितने भी जैसे group D, N T P C, R R B, J E, A L P, stage one, two, R P F constable, S I और जितने भी एग्ज़ाम हुए सारे एग्ज़ाम के क्वेश्चन को इसमें चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज बहुत ही अच्छे से दिया हुआ है। अगर आप इस बुक को बना लेते हैं तो आपके जितने भी आने वाले रेलवे के एग्जाम है जैसे कि ग्रुप डी, एन टी पी सी, तो सारे एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन रिपीट करेंगे और आपका प्रिपरेशन बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो चलिए आज हम लोग यहाँ पे इसका भाग वन भौतिक विज्ञान Physics का फर्स्ट चैप्टर मात्रक मापन मापन यंत्र, इसको इंग्लिश में यूनिट मेजरमेंट और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। इसका फर्स्ट चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक मात्रक यानी कि यूनिट का क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसी तरह इसके बाद और आने वाले वीडियो में हम टॉपिक वाइज, चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज वीडियो अपलोड करते रहेंगे। तो अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग Physics का चैप्टर वन मात्रक मापन मापक यंत्र, जिसको इंग्लिश में यूनिट मेजरमेंट और मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट बोलते हैं, का फर्स्ट टॉपिक यूनिट के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है भार का एसआई इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी न्यूटन। भार का एसआई इकाई न्यूटन है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो एसआई पद्धति में भार का मात्रक न्यूटन होता है। अन्य भौतिक राशि एसआई के मात्रक निम्न, जैसे कि इसमें भौतिक राशियाँ दिया हुआ है, तो लंबाई, तो लंबाई का एसआई मात्रक मीटर होता है और इसका प्रतीक एम होता है, स्मॉल एम। नेक्स्ट है द्रव्यमान, तो द्रव्यमान का एसआई मात्रक किलोग्राम होता है और इसका प्रतीक केजी होता है। नेक्स्ट है समय, तो समय का एसआई मात्रक सेकंड होता है और इसका प्रतीक है स्मॉल एस। नेक्स्ट है विद्युत धारा, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है और इसका प्रतीक है कैपिटल ए। नेक्स्ट है ताप, तो ताप का एसआई मात्रक केल्विन होता है और इसका प्रतीक होता है कैपिटल के। नेक्स्ट है ज्योति तीव्रता, तो इसका एसआई मात्रक कैंडेला होता है और इसका प्रतीक सी डी होता है। नेक्स्ट है पदार्थ की मात्रा, तो इसका एसआई मात्रक मोल होता है और इसका प्रतीक मोल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भार का एसआई मात्रक क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी न्यूटन। तो भार का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, क्या होता है? न्यूटन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है संवेग की इकाई क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी केजी मीटर पर सेकेंड। तो इसका अब हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। किसी वस्तु के द्रव्यमान एवं उस वस्तु के वेग के गुणनफल को उस वस्तु का संवेग कहा जाता है। वस्तु का संवेग एक सदिश राशि है, कैसा राशि? सदिश राशि है। और संवेग एक संरक्षित राशि है, कैसा? तो संवेग एक संरक्षित राशि है, अर्थात किसी व्यक्ति निकाय का कुल संवेग स्थिर रहता है। और यहाँ संवेग का फॉर्मूला होता है द्रव्यमान इंटू वेग, क्या होता है? द्रव्यमान गुना वेग, और इसका मात्रक होता है किलोग्राम मीटर पर सेकेंड या फिर केजी ग्राम मीटर पर सेकेंड होता है।
फिर किसी वस्तु पर लगा बल उस वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर के बराबर होता है। किसके बराबर? तो संवेग के परिवर्तन के दर के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्योग में शक्ति की इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी अश्वशक्ति। उद्योग में शक्ति की इकाई अश्वशक्ति होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। भौतिकी में शक्ति यानी कि पावर या विद्युत शक्ति वह दर होती है जिस पर कोई कार्य किया जाता है या ऊर्जा संरक्षित है होती है, अथवा एक नियत समय में कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होती है या ऊर्जा व्यय होती है। तो यहाँ शक्ति बराबर होता है कार्य बटा समय, क्या? तो P बराबर डब्ल्यू बाई टी। और यहाँ शक्ति P की इकाई जूल पर सेकेंड अथवा वाट होती है। क्या होता है? तो शक्ति की इकाई जूल पर सेकेंड अथवा वाट होता है। उद्योगों में प्रयुक्त शक्ति को मुख्यतः अश्व शक्ति यानी कि हॉर्स पावर में मापा जाता है। किसमें? तो उद्योगों में अश्व शक्ति में मापा जाता है, जबकि एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है। कितना? तो एक हॉर्स पावर हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट होता है और इसको जूल पर सेकेंड भी होता है, कहते हैं। क्या कहते हैं? तो एक हॉर्स पावर बराबर सात सौ छियालीस वाट या फिर जूल पर सेकेंड होता है। नेक्स्ट है, ध्वनि को मापने के लिए कौन से एकक यूनिट को उपयोग में किया जाता है? ध्वनि को मापने, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए डेसिबल। ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल यूनिट का प्रयोग किया जाता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इसमें ध्वनि को मापने के लिए डेसिबल एकक यूनिट का उपयोग किया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार 45 डेसिबल ध्वनि मापन के लिए सर्वोत्तम होती है। कितना? तो मापन के लिए सर्वोत्तम 45 डेसिबल ध्वनि होती है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार 75 डेसिबल से ऊपर ध्वनि को मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना जाता है। कितना? तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार 45 डेसिबल से ऊपर की ध्वनि को मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक माना जाता है। नेक्स्ट, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी कूलाम। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक कूलाम है। अब हम इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। विद्युत आवेश जैसे इलेक्ट्रिक चार्ज पदार्थों को परस्पर रगड़ने से उसमें आकर्षित करने का गुण उत्पन्न हो जाता है, जिसे स्थिर विद्युत कहते हैं, तथा उसमें संचित गुण को आवेश कहते हैं। क्या कहते हैं? तो उसमें संचित गुण को आवेश कहते हैं। आवेश दो प्रकार के होते हैं, एक धन आवेश पॉजिटिव चार्ज तथा ऋण आवेश नेगेटिव चार्ज। इन्हें यह नाम अमेरिकी वैज्ञानिक बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दिया है। किसने? तो अमेरिकी वैज्ञानिक बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दिया है। इसका एसआई मात्रक कूलाम होता है। क्या होता है? तो इसका एसआई मात्रक कूलाम होता है। नेक्स्ट है, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसकी इकाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दूरी। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है। प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई है और एक प्रकाश वर्ष बराबर nine point four six one into ten to power twelve kilometre होता है। कितना? तो एक प्रकाश बराबर नौ दशमलव चार छः एक गुना दस टू पावर बारह किलोमीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध की एसआई इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी ओम। प्रतिरोध का एसआई इकाई ओम है। अब हम लोग उसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो प्रतिरोध की एसआई इकाई ओम है।
जॉर्ज साइमन ओम एक भौतिक वैज्ञानिक और गणितज्ञ थे। उन्होंने ही एक तार में प्रवाहित विद्युत धारा आई और उसके सिरों के बीच विभवांतर भी के बीच संबंध को स्थापित किया था, जिसे ओम का नियम कहते हैं। इसे भी बराबर आई इंटू are से दर्शाते हैं, जहां आर प्रतिरोध है। क्या है? तो आर प्रतिरोध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एस आई प्रणाली में प्रतिबल की माप इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C newton per metre square. S I प्रणाली में प्रतिबल की माप की इकाई न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। यहाँ पर जैसे प्रतिबल, प्रतिबल बराबर होता है आंतरिक प्रतिरोधी बल बटा क्षेत्रफल। तो यहाँ फिर सिग्मा बराबर एफ इंच बटा एफ ए हो गया। यहाँ सिग्मा बराबर एफ बटा ए हो गया। यहाँ पे एफ का हो गया न्यूटन और एरिया का हो गया मीटर स्क्वायर। तो इसलिए सिग्मा के एस आई यूनिट हो गया न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। और यहाँ बल का एस आई यूनिट न्यूटन है और शक्ति का एस आई यूनिट वाट होता है। नेक्स्ट, विद्युत धारा का एस आई मात्रक क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए एम्पियर। विद्युत धारा का एस आई मात्रक एम्पियर है। और यहाँ पे फिर धारा का एस आई मात्रक एम्पियर होता है। आवेश का एस आई मात्रक कूलाम होता है। कार्य और ऊर्जा का एस आई मात्रक जूल होता है। और सामर्थ्य का एस आई मात्रक वाट होता है और या फिर जूल पर सेकेंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेश की एस आई इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कूलाम। आवेश की एस आई इकाई कूलाम है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से उस पर आवेश की मात्रा संचित हो जाती है। किससे? तो वस्तुओं को आपस में रगड़ने से उसमें आवेश की मात्रा संचित हो जाती है। समान प्रकार के आवेश धन धन अथवा ऋण ऋण एक दूसरे को प्रतिष्ठित करते हैं तथा विपरीत प्रकार के आवेश यानी कि धन और ऋण परस्पर आकर्षित करते हैं। आवेश की एस आई इकाई कूलाम होती है। क्या होती है? तो आवेश की एस आई इकाई कूलाम होती है। एम्पियर विद्युत धारा का वाट विद्युत शक्ति का तथा जूल कार्य का और ऊर्जा के एस आई मात्रक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न का मिलान कीजिए। तो यहाँ पे दिया हुआ है एक साइड चुंबकीय flux density, magnetic flux density, फिर सेल्फ इंडक्टेंस स्वप्रेरण, मैग्नेटिक फ्लक्स चुंबकत्व फ्लक्स। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी। तो यहाँ पे ए का हो जाएगा पहला, चुंबकीय फ्लक्स का हो जाएगा ए टेस्ला। नेक्स्ट है स्वप्रेरण, तो स्वप्रेरण का हो जाएगा हेनरी। नेक्स्ट चुंबकत्व फ्लक्स, तो इसका हो जाएगा वेबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी इकाई ऊर्जा की इकाई के समान है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कार्य। तो कार्य का इकाई और ऊर्जा की इकाई दोनों समान होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इसमें अंतर्राष्ट्रीय इकाई प्रणाली के अंतर्गत जूल ऊर्जा या कार्य की व्युत्पन्न इकाई है। एक जूल एक न्यूटन बल को बल की दिशा में एक मीटर दूरी तक लगाने में या फिर एक एम्पियर की विद्युत धारा को एक ओम प्रतिरोध से एक सेकेंड तक गुजारने में व्यय हुई विद्युत ऊर्जा या किए गए कार्य के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति की इकाई को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए वाट। शक्ति की इकाई को वाट कहते हैं। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो शक्ति या विद्युत शक्ति वह दर है जिस पर कोई कार्य किया जाए या ऊर्जा संचारित होती है। क्या है? तो शक्ति या विद्युत शक्ति वह कार्य है जिस पर कोई कार्य किया जाए या फिर ऊर्जा संचारित होती है। तो शक्ति बराबर होता है पी बराबर डब्ल्यू बाई टी और शक्ति के एस आई इकाई वाट है, जिसे वैज्ञानिक जेम्स वाट के नाम पर रखा गया है। और एक वाट शक्ति एक जूल पर सेकंड के बराबर होता है। कितना? तो एक वाट शक्ति एक जूल पर सेकंड के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी कोई इकाई नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी सापेक्षिक घनत्व। सापेक्षिक घनत्व का कोई इकाई नहीं होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जैसे यहाँ राशि और यहाँ मात्रक, तो यहाँ घनत्व, तो इसका मात्रक होता है किलोग्राम पर मीटर क्यूब। नेक्स्ट है दाब, तो इसका मात्रक होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर अथवा पास्कल। नेक्स्ट है विस्थापन, तो इसका मात्रक होता है मीटर। तो सापेक्षिक घनत्व की कोई भी इकाई नहीं होती है, क्योंकि सापेक्षिक घनत्व दो एक जैसी इकाइयों का अनुपात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत आवेश की एस इकाई क्या होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कूलाम। विद्युत आवेश की एस इकाई इकाई कूलाम होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो विद्युत आवेश किसी पदार्थ का एक गुण है जिसकी उपस्थिति में किसी अन्य आवेश द्वारा यह पदार्थ एक बल का अनुभव करता है। क्या करता है? तो एक बल का अनुभव करता है। विद्युत आवेश नाम की इस, इस, इस राशि को निरूपित करने के लिए क्यू या फिर स्मॉल क्यू अक्षर का प्रयोग किया जाता है। किसका? या तो कैपिटल क्यू या फिर स्मॉल क्यू अक्षर का प्रयोग किया जाता है। विद्युत आवेश की एस आई इकाई कूलाम है। क्या है? तो विद्युत आवेश की एस आई इकाई कूलाम है। नेक्स्ट, निम्न में से डैश अदिश राशि नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी बल। निम्न में बल एक अदिश राशि नहीं है, बाकी आयतन, द्रव्यमान और लंबाई सारे अदिश राशि है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो बल एक सदिश भौतिक राशि है। क्या है? तो बल एक सदिश भौतिक राशि है, क्योंकि बल को व्यक्त करने के लिए परिमाण एवं बल की दिशा दोनों की जरूरत पड़ती है। सदिश राशि में कौन कौन आते हैं वो देखते हैं। तो सदिश राशि बल, त्वरण, वेग, विस्थापन इत्यादि सदिश राशि है। नेक्स्ट अदिश राशि, तो कार्य, समय, दूरी, धारा, ये सब अदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्पियर सेकेंड किसकी इकाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए आवेश। एम्पियर सेकेंड आवेश की इकाई है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। एम्पियर सेकेंड विद्युत आवेश की इकाई है। किसका? तो एम्पियर सेकेंड विद्युत आवेश की इकाई है। आवेश प्रवाह की दर को कहते हैं, क्या कहते हैं? आवेश प्रवाह की दर को धारा कहते हैं। अतः धारा यानी कि आई बराबर क्यू बाई टी हो गया, यानी क्यू बराबर आई बराबर I T हो गया। फिर यहाँ इसीलिए एम्पियर बराबर हो गया आवेश बटा सेकेंड, और आवेश बराबर हो गया एम्पियर सेकेंड। क्या हो गया? आवेश बराबर एम्पियर सेकेंड हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि के नाप की यूनिट क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी डेसिबल। ध्वनि के नाप के यूनिट डेसिबल है। क्या है? डेसिबल है। और इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं, ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए डेसिबल का इकाई है। क्या ध्वनि की तीव्रता को मापने के लिए डेसिबल इकाई है। नेक्स्ट है, गैलन सामान्यतः डैश इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी आयतन की माप के रूप में। गैलन सामान्यतः आयतन की माप के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका एक्सप्लेनेशन है, गैलन सामान्यतः आयतन की माप के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। एक गैलन में तीन दशमलव सात आठ पाँच लीटर होता है। कितना? तो एक गैलन में तीन दशमलव सात आठ पाँच लीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए लंबाई की कौन सी इकाई का प्रयोग किया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी प्रकाश वर्ष। तो अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए प्रकाश वर्ष का प्रयोग किया जाता है। किसका? प्रकाश वर्ष का। अब इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देखते हैं। तो अनौपचारिक रूप से खगोलीय दूरी को व्यक्त करने के लिए प्रकाश वर्ष इकाई का प्रयोग किया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के अनुसार प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय की जाती है। इसे मुख्यतः लंबी दूरियों तथा दो नक्षत्रों या तारों के बीच की दूरी मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। एक प्रकाश वर्ष बराबर नौ दशमलव चार छः इंटू टेन पावर पंद्रह मीटर होता है। कितना? तो एक प्रकाश बराबर नौ दशमलव चार छः इंटू टेन पावर पंद्रह मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रे, रेसिस्टेंस का यूनिट क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी ओम। रेसिस्टेंस का यूनिट ओम होता है। और हम अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो यहाँ पर फिर विद्युत धारा, इसका यूनिट एम्पियर होता है। और फिर शक्ति, तो इसका यूनिट मात्रक होता है। नेक्स्ट है प्रतिरोध या रेजिस्टेंस, तो इसका यूनिट ओम होता है। नेक्स्ट है विभवांतर, तो इसका यूनिट वोल्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दबाव की एसआई इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी न्यूटन प्रति वर्ग मीटर। दबाव का एसआई इकाई न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी सतह के एकांक क्षेत्र पर लगने वाला बल को दाब कहते हैं। क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। और यहाँ दाब बराबर होता है पृष्ठ के लंबवत बल बटा पृष्ठ का क्षेत्रफल, यानी कि P बराबर एफ बाय। तो दाब एक और दाब एक अदिश राशि है, इसका एसआई मात्रक न्यूटन प्रति वर्ग मीटर या फिर पास्कल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी पास्कल। दाब का एसआई मात्रक पास्कल पास्कल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश पृथ्वी से लेकर सूर्य तक की अनुमानित दूरी की लंबाई की यूनिट है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो सूर्य और पृथ्वी के बीच की माध्य दूरी यानी कि मीन डिस्टेंस को एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। क्या कहते हैं? एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट कहते हैं। सूर्य और पृथ्वी के बीच की माध्य दूरी को। तो फिर यहाँ पे एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट यानी कि खगोलीय इकाई बराबर one point four nine five into ten to power eleven metre होता है। कितना? तो एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर one point four nine five into ten power eleven metre होता है। फिर अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ के अनुसार प्रकाश वर्ष वह दूरी है जो प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष में तय की जाती है। कितना? तो एक वर्ष में तय की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल यानी कि फोर्स का एस आई यूनिट है क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी न्यूटन। बल यानी कि फोर्स का एस आई यूनिट न्यूटन है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। यहाँ से ताप, तो ताप का एस आई यूनिट केल्विन होता है और फिर यहाँ बल, तो बल का एस आई यूनिट न्यूटन होता है। दाब, तो दाब का एस आई यूनिट पास्कल होता है और विद्युत धारा, तो विद्युत धारा का एस आई यूनिट एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी मात्रा और उसकी एस आई इकाई सही रूप से सुमेलित नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी प्रेशर और पास्कल, क्योंकि प्रेशर का पास्कल, प्रेशर का ऐसा यूनिट पास्कल नहीं होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो चुंबकीय फ्लक्स चुंबकीय क्षेत्र में रखी हुई किसी सतह के लंबवत गुजरने वाली कुल चुंबकीय रेखाओं को उस सतह को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई इकाई वेबर है। क्या है? तो वेबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विस्थापन की एसआई इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मीटर। विस्थापन का एसआई इकाई मीटर है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। किसी वस्तु द्वारा अपनी प्रारंभिक स्थिति व अंतिम स्थिति के मध्य की सबसे कम दूरी को पथ की लंबाई को विस्थापन कहते हैं। क्या कहते हैं? पथ की लंबाई को विस्थापन कहते हैं। यह एक सदिश राशि है। कैसा? तो यह एक सदिश राशि है और इसका एस आई मात्रक मीटर होता है। क्या होता है? तो इसका एस आई मात्रक मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभवांतर का एस आई इकाई क्या है? तो इसका correct answer option C volt. विभवांतर का एस आई इकाई वोल्ट होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट होता है। आवेश का मात्रक कूलाम, शक्ति का मात्रक वाट तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय इकाई एसआई इकाई है, तो शक्ति का अंतर्राष्ट्रीय इकाई यानी कि एसआई इकाई वाट होता है। क्या होता है? वाट होता है। अब इसका एक्सप्लेनेशन लोग देखते हैं। तो कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। शक्ति के अंतर्राष्ट्रीय इकाई वाट है। क्या है? तो शक्ति की अंतर्राष्ट्रीय इकाई वाट है जो एक जूल प्रति सेकंड के बराबर होती है। कितना? तो जो एक जूल प्रति सेकंड के बराबर होती है, जबकि कार्य का मात्रक जूल है और एक जूल बराबर टेन टू पावर सेवन अर्ग होता है। कितना? एक जूल बराबर ten to power seven erg होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए वाट। शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। क्या होता है? वाट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरोध की एसआई इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी ओम। प्रतिरोध का एसआई इकाई ओम होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जैसे कि यहाँ दिए गए भौतिक राशियों का एसआई इकाई इस प्रकार है। तो विद्युत धारा, तो इसका एसआई इकाई एम्पियर होता है। नेक्स्ट विद्युत आवेश, तो इसका एसआई इकाई कूलाम होता है। नेक्स्ट विभवांतर, तो इसका एसआई इकाई वोल्ट होता है। नेक्स्ट प्रतिरोध, तो प्रतिरोध का एसआई इकाई ओम होता, ओम होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन है, किस भौतिक राशि का मात्रक ओम होता है? तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए प्रतिरोध। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी के मान की एस आई इकाई को वही है जो डैश की एस आई इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी त्वरण। तो जी के मान का एस इकाई त्वरण का एस इकाई इकाई के बराबर होता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो गुरुत्वीय त्वरण जी और त्वरण का एस आई यूनिट एक ही एक ही मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। गुरुत्वीय त्वरण जी का संख्यात्मक मान 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन भौतिक मात्राओं की इकाई एक समान है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए कार्य और ऊर्जा। कार्य और ऊर्जा का मात्रक इकाई एक समान है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी पिंड वस्तु पर किए गए कार्य की माप लगाए गए बल की दिशा में वस्तु के विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है और यह एक अदिश राशि है। ऐसा तो यह एक अदिश राशि है तथा इसका एस आई मात्रक जूल होता है। क्या होता है? तो इसका एस आई मात्रक जूल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर डैश की एस आई इकाई है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी दाब। न्यूटन पर मीटर स्क्वायर दाब का एस आई इकाई है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी सतह के इकाई क्षेत्र पर लगने वाले अभिलंब बल को दाब कहते हैं। क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। और इसकी इकाई न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होता है। क्या होता है? न्यूटन प्रति वर्ग मीटर होता है। और यहाँ दाब बराबर बल बटा क्षेत्रफल होता है, यानी कि प्रेशर बराबर फोर्स बाय एरिया होता है। नेक्स्ट है न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर की एस आई इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का। इसे इसका हम एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो न्यूटन मीटर स्क्वायर पर के जी स्क्वायर सार्वभौमिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी की एक एस आई इकाई है, जिसका मान six point six seven into ten power minus eleven होता है, जो हेनरी कैवेंडिश द्वारा दिया गया। किसके द्वारा? तो जो हेनरी कैवेंडिश के द्वारा दिया गया है। और इसका विमीय सूत्र M to power minus one, L to power three और T to power minus two है। नेक्स्ट है प्रतिरोधकता की एस आई इकाई है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए ओम मीटर। प्रतिरोधकता की एस आई इकाई है ओम मीटर। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो प्रतिरोधकता का मान पदार्थ की प्रकृति तथा ताप पर निर्भर करता है। किस पर? तो प्रतिरोधकता का मान पदार्थ की प्रकृति तथा ताप पर निर्भर करता है। तो रो बराबर यहाँ आर बराबर रो बाय एल होता है, जहाँ आर प्रतिरोध है, एल लंबाई है, ए क्षेत्रफल है, रो एक नियतांक है जिसे इसे चालक का की प्रतिरोधकता या विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। इसका मात्रक ओम मीटर होता है। क्या होता है? इसका मात्रक ओम मीटर होता है। नेक्स्ट भार की एस इकाई डैश की एस इकाई के बराबर होता है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बल। तो भार का एस आई इकाई बल की एस आई इकाई के बराबर होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी वस्तु पर पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण की माप को भार या वजन कहते हैं। क्या कहते हैं? भार या वजन कहते हैं। पृथ्वी की सतह पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण लगभग समान होता है और भार की एस आई इकाई बल की एस आई इकाई के बराबर होता है। किसका? तो भार की एस आई इकाई बल के एस आई इकाई के बराबर होता है। भार तथा बल की एस आई इकाई न्यूटन होता है। क्या होता है? तो भार और न्यूटन का और बल का एसआई इकाई न्यूटन होता है। क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन युग्म की एक ही एसआई इकाइयाँ नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बल और दबाव। बल और दबाव का एक सेम एसआई यूनिट नहीं होता है, अलग अलग होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो दिए गए विकल्प में से सिर्फ बल और दबाव की इकाइयाँ क्रमशः न्यूटन और न्यूटन मीटर स्क्वायर है। अन्य सभी विकल्प में एसआई यूनिट की इकाइयाँ एक समान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश चाल का अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मीटर पर सेकेंड, यानी कि मीटर पर सेकेंड चाल का अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है। अब हम लोग इस, इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी कण या वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को चाल का कहा जाता है। चाल एक अदिश राशि कैसा? तो चाल एक अदिश राशि है। तो चाल बराबर होता है दूरी बटा समय, और चाल की एसआई इकाई हो गया मीटर पर सेकेंड। क्या हो गया? मीटर पर सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का अंतर्राष्ट्रीय इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पास्कल। दाब का अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई पास्कल है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। दाब का अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई पास्कल या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, और यह दाब बराबर होता है पृष्ठ के लंबवत बल बटा पृष्ठ का क्षेत्रफल, यानी कि प्रेशर बराबर फोर्स बाय एरिया होता है। नेक्स्ट है, संवेग का अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है option B KG पर मीटर सेकेंड स्क्वायर। क्या है? दाब का अंतर्राष्ट्रीय इकाई केजी मीटर पर सेकेंड है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी वस्तु के वेग तथा द्रव्यमान के गुणनफल को संवेग कहते हैं। संवेग को प्राय पी से प्रदर्शित करते हैं। संवेग की अंतर्राष्ट्रीय इकाई एसआई इकाई केजी मीटर पर सेकेंड होता है। क्वेश्चन है, निम्न में से किन दो भौतिक राशियों की इकाई एक ही है? तो इसमें ऑप्शन सारा गलत दिया हुआ है। इसका अब हम लोग एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो दाब, तो दाब का एसआई इकाई पास्कल होता है। नेक्स्ट है भार, बल या उत्पेच, तो इसका एसआई इकाई न्यूटन या फिर किलोग्राम पर सेकेंड स्क्वायर होता है। नेक्स्ट है गति, तो गति का एसआई इकाई मीटर पर सेकेंड होता है। क्या? मीटर पर सेकेंड। तो यहाँ से स्पष्ट है कि बल, भार और उत्पेच का मात्रक समान है, अतः विकल्प बी और डी दोनों सत्य होगा। क्या होगा? बी और डी दोनों सत्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर निम्नलिखित में से किसकी एसआई इकाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी त्वरण। मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण का एसआई इकाई है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। क्या कहते हैं? किसी वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। इसका एसआई इकाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। क्या होता है? तो इसका एसआई इकाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है और यह एक सदिश राशि कैसा? तो यह एक सदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश की एसआई इकाई जूल पर सेकेंड है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी शक्ति। शक्ति की एस आई इकाई जूल पर सेकेंड है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। किसको? तो कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। इसका इकाई जूल पर सेकंड के बराबर होता है। इसका इकाई क्या होता है? जूल पर सेकंड के बराबर होता है। यहाँ पी बराबर डब्ल्यू बाई टी होता है, जहाँ पी शक्ति है, डब्ल्यू कार्य और टी समय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश की एस आई इकाई न्यूटन है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी वजन और बल। वजन और बल की एस आई इकाई न्यूटन है। इसका अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो इसका बल व बाह्य कारक है जो किसी वस्तु की प्रारंभिक अवस्था में परिवर्तन करता है या परिवर्तन लाने का प्रयास करता है। यह एक सदिश राशि कैसा? तो बल एक सदिश राशि है, इसका एस आई मात्रक न्यूटन है। क्या है? तो इसका एस आई मात्रक न्यूटन है। भार या वजन उस वस्तु पर लगने वाले गुरुत्वीय त्वरण जी, जिसका भार पृथ्वी पर मान 9.8 मीटर पर सेकंड वाले गुरुत्वाकर्षण बल का परिणाम है। इसका मान जगह के साथ बदलता रहता है। इसका एस आई इकाई न्यूटन है और एक यह एक सदिश राशि के साथ यह एक सदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा का एस आई इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी एम्पियर। विद्युत धारा का एस आई इकाई एम्पियर है। क्या है? एम्पियर है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो विद्युत धारा तो किसी अनुप्रस्थ काट से प्रति एकांक समय में प्रवाहित होने वाले आवेश को विद्युत धारा कहते हैं। इसका एसआई मात्रक एम्पियर होता है। क्या होता है? एम्पियर होता है। और यह विद्युत धारा बराबर होता है आवेश बटा समय। क्या होता है? आई बराबर क्यू बाई टी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक्ति की एस आई इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी वाट। शक्ति की एस आई इकाई वाट है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो कार्य करने की दर या ऊर्जा रूपांतरण की दर को शक्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? कार्य करने की दर या ऊर्जा रूपांतरण की दर को शक्ति कहते हैं। यदि कोई करता टी समय में डब्ल्यू कार्य करता है तो शक्ति बराबर हो जाएगा कार्य बटा समय या फिर पी बराबर डब्ल्यू बाई टी। और शक्ति का एस आई इकाई वाट होता है। क्या होता है? शक्ति के एस आई इकाई वाट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश की एस आई इकाई वोल्ट है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी विभवांतर। विभवांतर के एस आई इकाई वोल्ट होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किन्हीं दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं। क्या कहते हैं? विभवांतर कहते हैं। अर्थात एकांक आवेश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में किया गया कार्य विभवांतर कहलाता है। इसे वोल्ट मीटर या फिर विभव मापी से मापा जाता है। किससे? वोल्ट मीटर या फिर विभव मापी से मापा जाता है। विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट है। क्या है? तो विभवांतर का एसआई मात्रक वोल्ट है। इसका मापन ओम के नियम से भी किया, किया जाता है। अर्थात विभवांतर बराबर प्रतिरोध गुना प्रति विद्युत धारा। इसे भी से व्यक्त करते हैं। किससे? तो इसे भी से व्यक्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कूलाम किसका ऐसा इकाई है? तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी विद्युत आवेश। कूलाम विद्युत आवेश का ऐसा इकाई है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो विद्युत धारा किसी पदार्थ का वह गुण है जिसकी उपस्थिति में किसी अन्य आवेश द्वारा वह पदार्थ एक बल अनुभव करता है। क्या करता है? एक बल अनुभव करता है। विद्युत आवेश का ऐसा इकाई कूलाम है। क्या है? तो विद्युत आवेश का ऐसा इकाई कूलाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब की ऐसा इकाई है। तो इसका क...
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का एसआई इकाई, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए पास्कल। दाब का एसआई इकाई पास्कल होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो यहाँ किसी सतह के एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। क्या कहते हैं? दाब कहते हैं। और यहाँ दाब बराबर तो तल के लंबवत बल बटा तल का क्षेत्रफल, यानी कि पी बराबर फोर्स बाय एरिया। तो यहाँ दाब का मात्रक हो गया बल का मात्रक बटा क्षेत्रफल का मात्रक। तो बल का मात्रक न्यूटन होता है और क्षेत्रफल का मात्रक वर्ग मीटर होता है। तो इसका दाब का मात्रक हो गया newton per metre square. Newton metre metre square को पास्कल भी कहते हैं। दाब एक अदिश राशि कैसा? तो दाब एक अदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाब का एसआई मात्रक है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन है पास्कल। दाब का एसआई मात्रक पास्कल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्वरण का एसआई इकाई क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है option C metre per second square. त्वरण की एसआई इकाई मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी कण या वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। क्या कहते हैं? त्वरण कहते हैं। त्वरण एक सदिश राशि कैसा? तो त्वरण एक सदिश राशि है। इसका एसआई मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। क्या होता है? मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है। नेक्स्ट है, संवेग की एसआई पद्धति में इकाई क्या है? इसका करेक्ट आंसर है option B KG metre per second. क्या? तो संवेग का एसआई पद्धति में इकाई केजी मीटर पर सेकेंड है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो किसी वस्तु के द्रव्यमान तथा वेग के गुणनफल को वस्तु का संवेग कहते हैं। क्या कहते हैं? वस्तु का संवेग कहते हैं। यह एक अदिश राशि कैसा? तो यह एक सदिश राशि है। इसकी दिशा वेग की दिशा में होती है। किस किस दिशा में? तो इसकी दिशा वेग की दिशा में होती है। इसका एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर पर सेकेंड होता है। क्या होता है? तो ऐसा एसआई मात्रक किलोग्राम किलोग्राम मीटर पर सेकेंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी तापमान की एसआई इकाई है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी केल्विन। तो अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति यानी कि एसआई में तापमान का इकाई केल्विन के है। ताप का यह पैमाना लॉर्ड केल्विन के द्वारा सन अठारह सौ बावन में प्रस्तुत किया गया था। इसमें जल के हिमांक को दो सौ तिहत्तर केल्विन तथा या डिग्री सेल्सियस में या डिग्री एल्बिल्यूट में तथा क्वथनांक को तीन सौ तिहत्तर केल्विन माना गया। इन दोनों के बीच की दूरी को सौ बराबर भागों में बांटा गया है। कितना? सौ बराबर भागों में बांटा गया है। नेक्स्ट है newton per metre square dash की अंतर्राष्ट्रीय एसआई इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी दाब। तो दाब न्यू का इकाई एसआई इकाई न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो एकांक क्षेत्रफल पर कार्यरत लंबवत बल तथा दाब कहलाता है। यह एक अदिश राशि है। क्या राशि है? अदिश राशि है। और दाब बराबर होता है पृष्ठ के लंबवत बल बटा पृष्ठ का क्षेत्रफल, तो यानी कि पी बराबर फोर्स बाय एरिया हो गया। दाब का अंतर्राष्ट्रीय पद्धति यानी कि एस आई मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है या फिर पास्कल होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भार की एसआई इकाई वही है जो डैश की एसआई इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी बल। भार की एसआई इकाई और बल की एसआई इकाई दोनों बराबर होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो भार तथा बल दोनों सदिश राशियाँ, कैसा सदिश राशियाँ हैं? सदिश राशियों में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। क्या होता है? परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। भार और बल दोनों का एसआई इकाई मात्रक kilogram metre per second square है अथवा न्यूटन होता है। क्या होता है? न्यूटन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेश का एस इकाई क्या है? तो इसका आवेश का एस आई इकाई कूलाम होता है। तो यहाँ कूलाम कोई भी ऑप्शन में नहीं दिया है, तो सारे ऑप्शन इसमें गलत है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो आवेश किसी द्रव्य पर उपस्थित वह गुण है जिसके कारण वह चालक पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है या इन क्षेत्रों का अनुभव करता है। आवेश का एस आई पद्धति में मात्रक कूलाम होता है। एक इलेक्ट्रॉन पर 1.6 point six into ten power minus nineteen coulomb का ऋण आवेश होता है, जबकि वोल्ट विभवांतर का वाट शक्ति का और जूल कार्य का तथा एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई भौतिक राशियों में से क्या सापेक्ष राशि नहीं है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए समय। समय सापेक्ष राशि नहीं है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। समय भौतिक राशियों में सापेक्ष राशि नहीं है क्योंकि समय किसी अन्य भौतिक राशियों पर निर्भर नहीं करता है। किस लिए? तो समय किसी अन्य भौतिक राशियों पर निर्भर नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस राशि के लिए मात्रक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी आपेक्षिक घनत्व। आपेक्षिक घनत्व का कोई ऐसा ही मात्रक नहीं होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो यहाँ पे राशि और यहाँ मात्रक बताया गया है। यहाँ पे आपेक्षिक घनत्व तो इसका कोई मात्रक नहीं होता है। फिर यहाँ पे घनत्व, तो घनत्व का ऐसा ही मात्रक होता है किलोग्राम पर मीटर क्यूब या फिर ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। नेक्स्ट है बल, तो बल का ऐसा ही मात्रक होता है न्यूटन या फिर kilogram metre per second square. Next है संवेग, तो संवेग का ऐसा ही मात्रक होता है kilogram metre per second. Next question है, निम्न में से किस युग्म की इकाइयाँ समान नहीं होती है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी बल और दाब। बल और दाब की इकाइयाँ समान नहीं होती है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो बल और दाब की इकाइयाँ समान नहीं होती है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन तथा दाब का एसआई मात्रक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है या फिर पास्कल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम मीटर डैश की इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन है प्रतिरोधकता। ओम मीटर प्रतिरोधकता की इकाई है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो ओम मीटर प्रतिरोधकता की एसआई इकाई है। एक मीटर लंबे किसी पदार्थ का टुकड़ा किसी अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक वर्ग मीटर है, तब पदार्थ के उस टुकड़े का प्रतिरोध प्रतिरोधकता कहलाती है। प्रतिरोधकता या फिर विशिष्ट प्रतिरोध रो बराबर होता है आर ए बट्टा एल ओम मीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश की एस आई इकाई एम्पियर है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी विद्युत धारा। विद्युत धारा का एस आई इकाई एम्पियर है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं, इसका एस आई मात्रक एम्पियर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंदकता की अंतर्राष्ट्रीय एस आई इकाई है। तो इसका करेक्ट आंसर है option D metre per second square. मंदकता की अंतर्राष्ट्रीय एस आई इकाई मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो किसी गतिमान वस्तु के वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। यदि वेग परिवर्तन की दर ऋणात्मक हो तो इसे मंदता कहा जाता है और मंदता का एस आई मात्रक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, जो कि त्वरण का भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन युग्म की एस इकाइयाँ समान है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी कार्य और ऊर्जा। कार्य और ऊर्जा की एस आई इकाई समान होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो कार्य का मात्रक जूल है, इसे संक्षेप में जे से निरूपित किया जाता है और ऊर्जा का मापन जूल में किया जाता है। ऊर्जा का मात्रक भी जूल होता है, अतः कार्य और ऊर्जा का एस आई इकाई समान है। इसका विमीय सूत्र है M L square T to power T to the power minus two होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पास्कल बराबर होता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए एक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो एक पास्कल बराबर एक न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित का सही मिलान करिए। यहाँ फर्स्ट है वाट, फिर किलो वाट है, फिर वन के डब्ल्यू एच है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। यहाँ वाट, तो वाट का इकाई यहाँ पे होता है न्यूटन मीटर पर सेकेंड, या फिर किलो वाट, तो इसका इकाई होता है हज़ार, एक किलो वाट बराबर होता है हज़ार वाट। नेक्स्ट है वन के डब्ल्यू एच, तो एक किलो वाट घंटा बराबर होता है three point six into ten power six joule. Next है एक एच पी, तो एक हॉर्स पावर बराबर होता है सात सौ छियालीस वाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभवांतर की एस आई इकाई क्या है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी वोल्ट। विभवांतर का एस आई इकाई वोल्ट होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो विभवांतर का एस आई इकाई वोल्ट, विद्युत धारा का एस आई इकाई एम्पियर होता है, आवेश का कूलाम तथा प्रतिरोध का एस आई इकाई ओम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा की अंतर्राष्ट्रीय एस आई इकाई क्या होता है? तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए एम्पियर। विद्युत धारा का अंतर्राष्ट्रीय एस आई इकाई एम्पियर होता है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। विद्युत धारा की दिशा धन आवेश की गति की दिशा की ओर मानी जाती है। इसका एस आई मात्रक एम्पियर होता है और यह एक अदिश राशि है। कैसा? तो अदिश राशि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंगदैर्ध्य का एस आई मात्रक क्या होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मीटर। तरंगदैर्ध्य का एस आई मात्रक मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा एस आई इकाई का में मोल का प्रतीक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है option B mole. S I mole का प्रतीक एम ओ एल मोल होता है। नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा व्यय का वाणिज्यिक मात्रक क्या है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए किलो वाट घंटा। क्या है? किलो वाट घंटा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मात्रक कूलाम पर सेकेंड का दूसरा नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी एम्पियर। मात्रक कूलाम पर सेकेंड का दूसरा नाम एम्पियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तरंग वेग का एसआई मात्रक क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी मीटर प्रति सेकेंड। तरंग वेग का एसआई मात्रक मीटर प्रति सेकेंड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि प्रदूषण डैश से मापा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए डेसिबल। ध्वनि प्रदूषण डेसिबल से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की प्रबलता डैश से मापी जा सकती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी डेसिबल। ध्वनि की प्रबलता डेसिबल से मापी जा सकती है। अब हम लोग इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो ध्वनि की प्रबलता डेसिबल से मापी जाती है। ध्वनि तरंग अनुदैर्घ्य यांत्रिक तरंगें होती है। कैसा? तो ध्वनि तरंग अनुदैर्घ्य यांत्रिक तरंगें होती है। जब ध्वनि तरंगों की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से लेकर बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच होती है तब उनकी अनुभूति अपने कानों में के द्वारा होती है और इन्हें हम श्रव्य ध्वनि तरंग कहते हैं। वायु में ध्वनि का चाल 332 मीटर पर सेकंड होता है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके बाद और भी जितने प्रीवियस ईयर के Question Bank के टॉपिक्स, चैप्टर्स टॉपिक बचे हैं उसको हम आने वाले वीडियो में पार्ट बाय पार्ट अपलोड करेंगे। Thank you.